Alright, next question. Uh, 2017 का सवाल है। Question says the thermodynamic process are indicated in the following diagram और हमें यहाँ मैच द कॉलम करना है। नाउ इसको अगर आप गौर से देखेंगे तो ये आपका पीवी ग्राफ बना हुआ है और पीवी ग्राफ में तीन अलग-अलग आपके ग्राफ बना रखे हैं यहाँ पे। पहला प्रोसेस जो है वो इस पॉइंट से इस पॉइंट पे जा रहा है। इस केस में नोटिस करेंगे जो आपका पहला प्रोसेस है, क्योंकि यहाँ पे आपका पहले प्रोसेस में वॉल्यूम चेंज नहीं हो रहा है, तो हम कहेंगे जो आपका पहला प्रोसेस है, फर्स्ट प्रोसेस, वो है आपका आइसोकोरिक, बिकॉज डेल्टा वी यहाँ पे आपका ज़ीरो है, ठीक है। उसके अलावा जो चौथा प्रोसेस है, आ, पहले मैं फोर्थ को कवर कर लेते हैं, फोर्थ की बात पहले कर लेते हैं, सबसे आसान है। चौथा प्रोसेस जो है उसमें आपका प्रेशर चेंज नहीं हो रहा है, तो अगर प्रेशर चेंज नहीं होएगा इसको आप लिखेंगे ये आपका आइसोबैरिक प्रोसेस हो जाएगा, यानी कि आपका delta P equal to zero है। ना अब यहाँ पे प्रोसेस टू और थ्री देखेंगे तो इस टू और थ्री में दोनों में ही आपका स्लोप चेंज हो रहा है। और अगर आपने थ्योरी अच्छे से पढ़ रखी है तो ये बात आपको क्लियर होएगी कि जब भी हम बात करते हैं, दो प्रोसेस है जिनका हमने स्लोप पढ़ा हुआ है, सिर्फ ये इकलौता एरिया है जहाँ पे आपका ग्राफ कंपेयर होता है, दो अलग-अलग आपके हाइपरबोलिक ग्राफ या हम कंपेयर करते हैं। तो इस वाले केस में अपना जो प्रोसेस है जिसका स्लोप ज़्यादा होता है, जो ज़्यादा स्टीप होता है, वो वाला प्रोसेस आपका एडियाबैटिक होएगा। इसका मतलब ये जो सेकंड वाला प्रोसेस है ये आपका एडियाबैटिक हो जाएगा और आपका थर्ड प्रोसेस है वो आपका आइसोथर्मल हो जाएगा। सो इसके बेसिस पे हम कॉलम मैच कर सकते हैं। तो हमें चाहिए पहले वाला जो है प्रोसेस वन, वो हो गया आपका ऑप्शन नंबर सी, हाँ ये सी से मैच हो गया। दूसरे वाला जो प्रोसेस है आ, वो आपका मैच हो गया आइस एडियाबैटिक। एडियाबैटिक कौन सा है अपना यहाँ पे, सेकंड वाला जो है ये आपका एडियाबैटिक यानी क्यू से मैच हो गया। थर्ड वाला है आइसोथर्मल। आइसोथर्मल ये अच्छा इसको ऐसे दे रखा है पी क्यू आर एस, ठीक है। सो ये पी क्यू आर एस है तो पी वाला सी से मैच हो गया, क्यू वाला जो मैच हो जाएगा आपका, आ, हमें मैच करना है एडियाबैटिक से, तो क्यू आपका ए आ गया और आर जो है आर आपका हो गया आइसोथर्मल। आइसोथर्मल कौन सा है, डी, ये डी आ गया और एस जो है वो आपका मैच हो जाएगा, बाकी जो एक बच गया, आ, बाकी बच गया नहीं आइसोबैरिक, आइसोबैरिक है आपका B. So based on this हम कह सकते हैं कि आपका option number A P Q P C Q A और आर डी और S B. Alright, so option number A would be the right answer.